चलिए शुरू करते हैं आपका हिस्ट्री का अध्याई वन पाशानकाल तो पूरा पाशानकाल मत पाशानकाल नप पाशानकाल उत्तर पाशानकाल यह सारे आज पढ़ेंगे सिर्फ आपका सपोर्ड अस्रस्काइब होना चाहिए और कुछ नहीं मैं सिर्फ कंटेंट देता र रहेगा तो चलिए सुरू करते हैं नरेकाडविस सिच्छा मंतर पे आपका हार्दिक श्वागत रहेगा अध्याए पांच तक पांच से छे अध्याए तक आपका जोग्रफिक हो चुका है जाकर देख लीजेगा और भी अध्याए बचे हुए जो कि मैं करवा दूँगा तो टीचे आपको ये बताया हुआ कि इसमें से कौन ऑप्शन होगा तो चलिए इसका हम क्लियर करते हैं शबसे पहले देखिए पूरा पशान काल अगर आपको पता है तो सब धीरे धीरे आपको पता हो जाएगा तो पूरा पशान काल मतलब बहुत पहले की बात होगी तो पहले की मत्तब 20,00,000 इसा पुर्व से लेके आपको 9,000 इसा पुर्व होगा, जिसमें A का 2 होगा, वो सही होगा, ये जरूर ध्यान किया, तो दिखें, ये सही है, ये सही है, लेकिन ये B आपका नहीं होगा, ये आप जाने गए, ठीक है, D भी आपका है, अब बात करते हैं कि मत्तब पशानकाल क्या होगा, तो पूरा पशानकाल का 20,00,000 इसा पुर्व कर दिए, तो मत्तब पशानकाल का भी आपका 9,000 के बाद चालू हो जाएगा, तो 9,000 इसा पुर्व से लेके 4,000 इसा पुर्व होगा, तो उसके बाद 3 होगा, तो ये ही तो अंसर आपका दिख र पाशान का उत्तर पाशान का लाएगा, तो जैसे ही उत्तर पाशान का लाएगा, तो दो हजारी साप पुरुषिले के प्रथम शर्ता आप लिए, अब चलिए इसके बारे में डिटेल खुद ये बुक देगा, चलिए, आपको किलियर भी कर देंगे, जो दिक्कत होगी इस प पत्थर का, इसलिए अस्टोन एज कहा जाता है, तो पाशान यूग इतिहास का वह काल है, जिसकी अबधी मानव इतिहास के प्ररंब होकर काशा यूग तक बिस्तरित है, मतलब सोचे पाशान यूग अस्टोन एज जो है इतिहास काल जो है, जिसकी अबधी मानव इतिहास स प्रम्भ होकर काशा यूग तक बिस्तृत है, चर्चा इसमें है, चरिए ये तुझानगे, इसके चर्णों में, यार रखिए चर्णों मतब, देख लिए कितने चर्ण में आएगे, तो जैसे पुरा पशान काल, मत पशान काल, मत पशान को ही लगु पशान काल कहते हैं, आग मदपशान 2 हो गए, नपशान 3 हो गए, और उत्तरपशान काल 4 हो गए, जिसमें से हम ये तीनों ज्यादा important मानते हैं, पुरापशान, मदपशान और नपशान, लेकिन चौथा है उत्तरपशान काल, क्योंकि नपशान से ही कटके ये उत्तरपशान काल बनेगा, तो ये तो हम पुरापशान काल का डेट है, 6 لاक हिसा पुरु से लेकिन 9000 हिशा पुरुव, ठीक है, लेकिन हम उपर क्या लगा है, 20 lahक हिसा पुरुव, तो वो दिक्कत नहीं है, बस इतना ज्रू ध्यान कीएगा, लाख, 100 लाख हिसा पुरुभ होना चाहिए, 6 लाख हो, 2 लाख हो, 15 ला पशान काल कते हैं, जिसे लगु पशान इसलिए कल एवज्यार बनाया कते हैं, इसलिए लगु पशान कहा जाता था. लगु पशान हो या मत पशान काल काल काanois का. काल काग अगर डेड़् पूछे, तो ौग से लिए के 4000 इसलिए पुरूत तक बता देया बुछे. अब 4000 इशा पुरुवत तो हम जान गए लेकि pursuit नव पशान यूग का बात करते हैं तो देखिए, 9000 से 4000 इशा पुरुवत तो मतपशान काल है, उसी समय नव पशान काल धीर धीर तो परिवरतन होता है ना, तो 6000 इशा पुरुवत नव पशान काल यूग रहा था, ठीक है, उस प्रथम शताब्दी मतलब एक इसा से लेके 100 इसा तक की अंतीम इयर को, कब अंतीम इयर को बोला जाता है प्रथम शताब्दी, मतलब एक इसा से लेके 100 इसा की बात करेगा, उसके अंतीम समय को ही बोला जाता है प्रथम शताब्दी, समझ गए? इसलिए वहाँ पर एक इसा से सौ इसा बुलके ना बोलने के चग़ा पे परथम सताब्री जाल दिया है। इसरा प्रश्चन है कि मानव शबता के आरंभी काल को तीन भागों में बाटा गया है। निमलिकित में से कौन शा काल उन तीनों में नहीं आता है। प्रारंभी काल को ही प्राग एतिहाशी काल बोला जाता है तो प्रारंभी काल बोल दें या आरंभी काल बोल दें कोई दिकत नहीं है यहाँ पर आरंभी काल लगा दिया है कोई दिकत नहीं शुरुआ थी है तो प्रारंभी काल उसी काल को क्या करते है प्राग एतिहाशिक काल बोलते हैं अब इसे तीन भागों में बाटा गया है जिसमें से option number D आप देख रहे होंगे है ना महापशानकाल ये जो है आपका नहीं आता है इन तीन भागों में क्योंकि पुरा पशानकाल आता है महापशानकाल आता है नपशानकाल आता है लेकिन आपका महापशानकाल नप पशानकाल में बाटा गया है लेकिन महापशानकाल को याद किया महापशानकाल दच्छीन भारत में विशाल शिलाओं से नर्मित शमादियों से समंदित है मतलब समझ में आया ने समझ में आया चलिए बता देते हैं महापशान काल को आगे इंगलिश में कहते हैं, मेगालिथिक प्रियट कहते हैं, मेगालिथिक प्रियट इसलिए कहा जाता है, क्योंकि दर्चिन भारत में, मतलब सौत तरफ, सौत इडिया तरफ चले जाईए, तो दर्चिन भारत में क्या हुआ कि विशाल सिलाओं से निर्व जो निर्मित हुआ वो शमादियों से समंदित है, जो निर्मित हुआ वो शमादी था, वो समादी से समंदित को ही हम महापशानकाल कहते हैं, इसलिए ये तीन भागों में नहीं आता है, इतिहासकारों नहीं महापशानकाल का निर्धारन, निर्धारन क्या था, समय बताया था एक हजार इशा पुरूशे लेकर प्रथम शताबदी इशा पुरूशे के मद बताया था अब देखिए अब ये जो आप देख रहे हैं महापशान का जो नरधारन किया गया था एक हजार इसा पुरुषे लेके पर्थम शताब्दी तो पर्थम शताब्दी को मैं बता देता हूँ ये जो पर्थम शताब्दी होते हैं एक इश्वी से लेकर सो इश्वी के अंतिम वर्ष के अंतिम वर्ष का जो है उसी को बोला जाता है पर्थम शताब्दी समझ गए तो एक हजार इसाफ पुल से लेके प्रथम सताब्दी के मद्र जो किया गया था उशी को कहा गया था महापशानकाल ये दच्छिन भारत में मतलब सौथ इंडिया में एक विशाल जो है सिलाओं से निर्वित एक शमादी है उसी से समन्दित बात करता है और उसी से समन्दित बातों को हम महापशानकाते या मेगा लिटिल पर देट करते है केलियर हो गए और इसका अगर देट पूझते महापशानकाल का तो एक हजार इसाफ पुल से लेके प्रथम सताब दिया दूसरा कोश्चन मतलब तीसरा question, sorry, दूसरा question दो हो जोगे, तीसरा, तीसरा question है, किन निमनिखित पर विचार किजे, अब निमनिखित पर विचार करने के लिए हमको तीन option और देखने होगे, जैसे पूरा पशानकाल, तो पूरा पशानकाल को, इंगलेस में कहा जाता है, क्या बोलते हैं, पहले हो लिठिक एज कहते हैं, लिठिक कहेंगे, पहले हो मतलब पुराना, पहले हो लिठिक, अब चलिए, दो और देख लेते हैं, मत पशानकाल को, मेशो लिठिक एज कहते हैं, न पशानकाल को, नियो लिठिक एज कहते हैं, लेकि सवाल क्या था, अब देख लीजे, बता विचार कर लिया, विचार किया तो इसका अंसर यहां पर देखिए, कोशन ही इसका समझेगा, क्या कहना चाहरा था, कि उपरुक्त में से किस या किन काल के ओजारों को माइक्रोलिथ, माइक्रोलिथ मतलब लगुपशान कहते हैं, तो किसे कहते हैं, तो आगे तो एक कोशन पर देख रहे हैं, 2, question मेर देख रहे हैं, इसी को कहते ही, तो question नबर 3 का 2, जो option देख रहे हैं, वो ही अंसर होगा, मत पशानकाल का, जो की cable 2 होगा, क्योंकि लगुपशान, मत पशानकाल को ही कहा जाता है, क्योंकि उस समय चोटे-चोटे या जार बनते थे उसी को माइक्रो लिथी कहिए या लगुपशान कही जाते थे अब इस पर चलिए डीटेल की बात करते ही चलिए तो इस पर जानकारी थोड़े डीटेल के साथ लेते हैं थोड़े अस्तिर से आपस प्रिट करके वीडियो देख लिए तो अब देखें मधपशान काल को या दोखिएगा मधपशान जो काल है उसका अगर डेट चरूर पूशेगा जो कि हम पढ़ चुके उपर भी तो 9000 इसा पुरू से लेके 4000 इसा पुरू तक के काल को क्या कहेंगे मधपशान काल जो कि मैंने बोला ही कि मधपशान काल का डेट क्य 9000 सबस्व से लेके 4000 सबस्व जोगी उपर पढ़ चुके थे अब देखे मध्पशान काल को इंग्लिश में कहा जाता है मेशो लेथिकेज क्या कहते हैं मेशो लेथिकेज तो यह हो सकता है मतबच़ान के जगह पर मेशो लेथिकेज देदी जैसे लगोपशान का माइक्रोलिथिक दे देता है तो उससी तर्व देशकता है तो याद रखना ज़रुरी है अब इस काल मतलब मटब उलाइज की बात कर रहा है entire unit age की बात कार रहा है तो इस काल की पास्याण मतलब पशान आउजार, पत्थर के आउजार, स्रमानता बहुत छोटे होते थी, क्या होते थे, बहुत छोटे होते थे, किस काल का, महा, जो मत पशान काल जो देख रहे हैं, उस काल का जो आउजार होता था, पशान का आउजार, वो बहुत छोटे होते थे, पशान मत पत्थर के, इ माइक्रोलिथ को जगह पे लगुपशान कहीं देगे, क्योंकि माइक्रोलिथ मतलब होता है हिन्दी में लगुपशान, बस इतना जान देगा, लगुमन छोटा, माइक्रोमन भी छोटा, सुचु, है न, तो माइक्रोलिथ कहे जाते थे, क्योंकि मतपशान को इसलिए माइक्र इन आउजारों में हड्डियों या लकडियों के मुठ्थे मतला हैंडिल जो कि बनाय जाते हैं पकड़ने के लिए हैंडिल लगे हशिया और आरी जैसे आउजार मिलते हैं अब सोचिए मतला जो आउजार बना था पाशान का आप देख रहे हैं तो आप एक जी जान लेजिए कि हड्डि का लगाय जाता था या लकडि के मुठ्थे जो पकड़ने के लिए हैंडिल होते थे उसे लगाय जाते थे और जो लगाय जाते थे लकडि के मुठ्थे या हड्डि किस में लगाय जाते थे कौन से ओजार में तो हशिया और आरी में लगाय जाते थे तो ये ओज पशानकाल को किस और नाम से जानते हैं, तो माइक्रो लीथ के नाम से मतलब लगुपशानकाल के नाम से जानते हैं, समझ में आ रहा है, कोश्चन चुटना नहीं चाहिए, अब देखिए, अब जो हशिया और आरी जो अजार बने, क्यों बने, कुछ तो होगा, मतलब तो सिर्फ आखेट होते थे, या दखिएगा, एवं पशुपालक, यह हसिया आरी का इस्तमाल जो है, आखेट के लिए होता था, शिकार करने के लिए, अपने बचाओ के लिए भी करते थे, और उस समय जो ये मतपशानकाल का जो समय था, उस समय पशुपालक भी बन गए थे, म मतपशानकाल के लोग, ये मतपशान की जनकारी कून दिया, कोई तो होगा, बताया होगा कि मतपशानकाल है, नपशानकाल है, इस तरह कोई तो बताया, तो हाँ बताये हैं, तो मतपशानकाल की जनकारी शरप्रथम, शन 1867, मतलब 1867, में कून दिये थे, स्री एल, क्या नाम है कलाईल, कलाईल द्वारा दिया गया था, किनके द्वारा कलाईल द्वारा, कब दिया गया एडन 67 में, मतब 867 में, किसकी जनकारी दी गई, कलाईल द्वारा, तो मत पशानकाल की जनकारी दी गई, चीक है, मत पशानकाल की जनकारी जो दी गई, अब ये जो है, कलाईल वो किस छेत्र से समन्दित होगा, कहां दी होंगे, कहीं तो खोजे होंगे, हाँ खोजे, स्रिलंका के छेत्र में, अब स्रिलंका छेत्र में, स्रिलंका छेत्र के कौन से जगह पे, तो हम बताएंगे सीहन पे, तो सीहन जो छेत्र था, जो कि स्रिलंका में पढ़ता था, उस सब सबसे पहले पहले खुजा गया। के सिरह थो द्यार की सुंध्य रूत शचेट। क्यों अब यहां धम भीक हम साख्ड़ मिलें कर दो China का म्याक ना जो डिखना मिला उनका हिए और खुदे मासी तक पहले और उच्छ समझने जा शोय है। अगर थोड़ा सा मिश्टेक हुआ, सब गड़वर हुआ, यह तो अंसर आप देख लीजेगा तो अलग बात है, लेकिन ऐसे सुचें, सबसे पहले, मानव सद्रिश प्रानी, जो प्रक मानव से प्रजाती रूप से भिन्य था, देखें, मानव सद्रिश प्रानी जो है, मानव प्रजाती रूप से भिन्य था, प्रजाती रूप से भिन्य था, ठीक है, जो समानता जाना जाता है, तो समानता जाना जाता है, किस रूप में जाना जाता है, तो देखें, अगर होमी नीध है, तो यह गलत हो गया, होमी और भी रहता, तो हम लगा देतें, लेकिन यहाँ पे अंसर होगा option number B, क्योंकि ये भिन्य था, कैसे भिन्य था, यही सवाल पूछ रहा है, समानता कैसे जाना जाता है, तो हम जानते हैं, क्योंकि इसे पिथे, कैंथ्रो, पस के रूप में जानते हैं, या चुखेगा, तो प्राक्मानव का प्रजाती भिन्य रूप, मतलब प् पुर्विश्व के अनिक भागों में अधिक विक्षित मानव जाती का अवीर भाव हुआ, मतलब विक्षित मानव जाती हो रहे थे, डेवलप जो हो रहे थे, मानव जाती का अवीर भाव हुआ, अवीर भाव मतलब जनकारी भी मिलते हैं, उसे पता भी किया जाता है, तो इस रूप में दो रूप में हम बता सकते हैं जासे कि या हम इसे पिन्थे canthropus बोलेंगे। या homo erectus कहते हैं कि पिन्थे canthopardus और haromo erectus जो थे, वो क्यों कहा जाता था मानवजाती को, क्यों इस से समन्दी थे tragen क्योंकि उस समय जो है, आप याद दखेगा सीधे चलने वाले मानव थे, सीधे कपिल चलने वाले मानव थे, इसलिए उन्हें पीथे कैंथ्रोपस या हूमो एक्टर्स कहे जाते थे, और यह जो हूमो एक्टर्स देख रहे हैं और पीथे कैंथ्रोपस देख रहे हैं, यह मानव जाती की एक पहशान कहिए इसी की प्रजाती कहिए जो की है समझi कोई दिकत नहीं चले चलते हैं पांचमा प्रश्ट पांचमा प्रश्ट को आगे द्यान में रखेंगे कि भी मेट का किसके लिए प्रिशिड है तो भी मेट का बहुत इंपोर्टेंट है बताईएगा बताएंगे तो भीमेटका गुफाओं और सैल चित्र के लिए इंपॉर्टेंट है पढ़ दियोंगे आप तो गुफाओं और सैल चित्रों के लिए भीमेटका प्रसिद्ध है चलिए इसके बारे में थोड़ी जनकारी लेते हैं तो चलिए भीम बेटका की जनकारी तो बनता है क्योंकि important है तो भीम बेटका को आज पढ़ लिजे कि जीवन में भूलना मना हो जागा आप seated की त्यारी करते हो या straight की त्यारी करते हो या कोई भी टीशिट की त्यारी करते हो तो भीमबेटका जो है गुफाओं की प्राग एतिहाशिक काल की चित्रकारियों के लिए लोग परिया है तो मतलब आगे तो एक सवाल बना क्या कि भीमबेटका जो है क्या है प्राग एतिहाशिक काल के समय है जिस समय बन रहा था उस काल को क्या करते प्रागेति हशिक काल कहेंगे बसे ही तो सवाल बनता है ठीक है आप ये जान के मान लिए मैंने आपसे और सवाल क्या पुछेगा ये गुफाएं मतलब भीमबेट का गुफाएं भुपाल से 45 कि मी दूर राइशन जिले में स्थी थे अब राइशन जिले में तो राइशन जिले को एक और नाम से जान सकते हैं अबदुला गंच तो हो सकता है राइशन जिले के जगा पे अबदुला गंच दे दे कि भुपाल से 45 के लिए दूर कौन सा जिला है तो बदुला गंच है वहां क्या इस्तित है तो भीमबेट का इ से छित्र में तो भुपाल से 45 की में दूर जाएगा ना तो एक जीला मिलेगा राशन जीला वहां इस्थिताब को भीमेटका मिलेगा चलिए ठीक है यह जानगे अब भीमेटका की बात करते हैं तो भीमेटका की खोज तो कोई क्या होगा तो भीमेटका की खोज जो है हुआ थ तो कब खोज की गई उन्हें 57 से लेके 59 में की गई थी अब खोजने वाले का नाम भी तो होगा तो भीम बेटका का खोज करने वाले का नाम है डॉक्टर विश्नु सुरिधर वाक नंकर नाम है तो डॉक्टर विश्नु सुरिधर वाक नंकर द्वारा की गई है कब तो याद भीम बेटका की खोज जो की गई थी 1957 से 1958 में की गई थी यही सवाल आप से पूछ रहा था सिर्धर जी दवारक हो जा गया बानकर दवारक पाया गुफाओं में प्राकर्टिक अब गुफाओं में जो आप भीमेटका गुफा जाएगा तो उसमें लाल और शफेद रंगों के जो बन प्राणी प्राणियों के शिकार द्रिष दिखेंगे आपको क्या दिखेंगे बन के शिकार करते थी, उसके चित्र बनाते थी, और चित्र कैसे बनाते थी, तो लाल और सफेद रंगों के चित्र बनाते थी, भीमेटका में, गुफाओं में, उसके अलावा हाथी और बाग का भी चित्र आपको दिखने को मिलेगा, कहां उकेरे गये हैं, चित्र उकेरे गये मत लगभग बनाए गये हैं, तो कहां भीमबेटका के गुफाओं में, किलियर हो गये, ठीक है, सिकार करते थे उसका विच्चित्र बनाते थे, हाथ या बाग का विच्चित्र बनाते थे, और लाल और शफेद रंग से बनाते थे, यह भी तहां दखीगा, समझ गये, अब लगभग एक किमी चोड़ी, तथा 1.500 में उची भीमबेटका की 700, 754, गुफाओं के लगभग 500 चित्र अंकित हैं, कितने चित्र अंकित हैं, 500 चित्र, अब सोचिए, मतलब भीमबेटका में, या दखेगा, कितने गुफाए हैं, तो 754 गुफाए हैं, आगे उसकी चोड़ाई हैं, तो लंबाए चोड़ाई तो नहीं है, चोड़ाई उचाई है, तो एक किमी चोड़ाई है, बस एक किमी चोड़ाई है, और देर सौ मी उची है, सोच लीजिए, चीक है, अब उसमें कितना गुफाए हैं, तो 754 गुफाए हैं, और चित्र कितने हैं, तो 500 स इष्टित्र जो है अंकित किया गया है अनुवान लगा सकते हैं कि पांसो चित्र अंकित अंवान ज्याद़ तर लगईगा कि 500 के लंसम है चीक है यहाद दूखेंगे अब जुलाइ अस्थल में घोशित हो गया था, ठीक है, ये भी किलियर हो गया, आप चट्टे प्रश्ण के बात करते हैं, तो चट्टे प्रश्ण देखिए, कि किस अस्थल से मानव कंकाल के शाथ कुत्तो का कंकाल भी प्राप्त हुआ है, तो जैसे ही आप से पूछे कि मानव कंकाल और कु के कनकार मिले हैं तो वह ऑप्शन नमबर वर्ज हों में तो चलिए जनकारी इसकी लेते ही वर्ज stir अजए अश्थल माने जाता है और ये कहां है? तो काश्मीर घाटी में हैं. काश्मीर घाटी के कौन से छत्र में? तो स्री नगर में. कहां? स्री नगर में. और स्री नगर से 6 मिल उत्तर पूरा में स्थीर है. कितने है? स्री नगर जाएगा ना, तो 6 मिल आपको जाना पड़ेगा उत्तर पूरा में. मतलब इस्ट और नौर्थ और इस्ट में जाना पड़ेगा, कहा जाना पड़ेगा, नौर्थ और इस्ट में जाना पड़ेगा, या या रखेगा, तो बुर्ज हूम आगे सवाल कितने बनेंगे, तो बुर्ज हूम कहा है बाई, तो काश्मीर घाटी में, तो काश्मीर घाटी में कह और ये किस समय की बात करता है तो नपशानिक खाल का स्थित माना जाता ब्रजू जडूँ के लिए हो गए अब देखिए इस इस अस्थर में मानव कंकाल के साथ कुट्झे के साथ भी प्राप्ट हुए है तो ये डिरेक्ट सवाल पूछता है कि मानव कंकाल और कुत्य कंकाल किस वर्जहों में मिला है आगे पूछेगा कि अस्थानी भाषा में वर्जहों को अस्थानी भाषा में जानते हैं वर्जहों को क्या बोला जाता है place of virg क्या बोलते हैं place of virg बोला जाता है place of virg कहा जाता है यह जान गए अब देखिए बात करते हैं कि बुर्जों की खोज तो कोई किया होगा तहां किये हैं उन्हें 35 में खोज की गई है बुर्जों की कौन किये थे तो पता है D, Tera और Peterson ने तो D, Tera और Peterson ने मिलकर उन्हें 35 में बुर्जों की खोज की ठीक है यह भी याद हो गया होगा आप देखिए गर्तावाश जिसे पिट बोलते हैं गर्तावाश इस अस्थर की प्रमुक विशेस्ता है यहां के लोग कृशी से परची थे यह भी जाने इसकी खोज कब हुई 1935 में कौन किये तो D, Tera और Peterson मिलकर किये थे वर्जों कहां है तो कास्मिन घाटी में कास्मिन घाटी के कौन मतलो कास्मिन घाटी के में कहां स्रीनगर में और स्रीनगर से 6 मिल दू जाई उत्तरफूरब में मिलेगा बत खतम यही पूस्ता है चलिए शातमा प्रश्ण का जवाब हैंगे नवदा टोली का उत्खनन किसने किया था तो नवदा टोली का उत्खनन की बात करेंगे तो option number C HD एचडी शांकिलिया आने किये थे कौन किये थे? HD शांकिलिया आने किये थे तो यह सवाल पूस्ता है, कि नवदा टोली का उत्खनन की बात करेगा, तो कौन के थे, तो HD शांकलिया के थे, चीक है, आगे चलिए, इस पर डिस्कस करते हैं, थोड़ी जनकारी लेते हैं, आपफन के साथ लेते हैं, कोशिश करता हूँ कि आप समझे, अच्छा लगे तो प अदूरी पर इस्तित है, अदूरी पर इस्तित है, तो मालवा संस्कृति से समंदी थे, किस समंदी थे, मालवा संस्कृति से समंदी थे, तो जैसे ही नवदा टोली की बात आएगा, तो नवदा टोली जो था, इंदौर में है, इंदौर में है, नवदा टोली कहा है, इंद दच्षिन की ओर कितना जाना पड़ेगा? 60 मी जाना पड़ेगा और 60 मी की दूरी कि अब पहुचिएगा जब वहाँ पर जाकर इस्थित हो येगा तो वहाँ पर क्या है? किस समंदी संस्कृति है तो मालवा संस्कृति से समंदी थे अब सोचिए, आब नवदा टोली जाएए, नवदा टोली जाने से पहले हमको इन दौर जाना पड़ेगा, इन दौर के दच्छिन की ओर जाना पड़ेगा, दच्छिन की ओर जाके साथ मी की दूरी परिष्थित है नवदा टोली, अब यहां पहुंचेंगे, यहां पहुंच से लेकिं 1200 इसापुरू की बात करता है, तो नब्दा टोली का अगर समय पूछे, तो हम बताएंगे 1700 से 1200 इसापुरू बता देंगे, अब इसे जो आप पढ़ रहे हैं, 1700 से 1200 इसापुरू, इस समय ताम्र पशान कालिक अस्थल माना जाता है, क्या माना जाता है तामरिपशानीका, जैसे आप दो पड़े भिमेटका पढ़ लिए भिमेटका को प्राग यतिहाशिका में रखा गया है, बुर्ज होम को न पशानीkick अस्थल में रखा गया है तो उसी तरद नवदा टोली को रखा गया है ताम रपशानी का स्थल में किलियर हो गए? कोई दिक्कर नहीं ना? अगर है तो कमेंट चुरू करेंगे अब जैसे कि सारे भी मेटका और बुर्ज हों की अगर हम बात करते हैं उत्खनन की खोच करता की तो चलिए उसी तरह नवदा टोली की बात करते ही तो नवदा टोली की अगर बात करें तो इसका उत्खनन जो है मतब नवदा टोली का उत्खनन जो है दक्कन कॉलेज दक्कन कॉलेज मतब पूना के सोध करता दक्कन कॉलेज के पूना के सोध करता थे जिनका नाम HD शांकलिया था उनके द्वारा किया गया था तो आप से ये पूस्ता है कि नबदा टोरी का जो खनन हुआ था वो कौन किया थे? तो HD शांकलिया के थे अब HD शांकलिया कौन थे? तो याद दखे हैं, दक्कन कॉलेज दक्कन कॉलेज, मतलब जो पूना पढ़ता है वहाँ के ये प्रोफेशर थे समझके? वहाँ के ये सोथ करता थे ये भी बोल सकते हैं, कोई दिक करते हैं तो किसकी खोच किये तो नबदा टोरी का खोच किये कौन किये? HD शांकलिया अब देखें, नबदा टोरी की बात करें तो यहाँ से, नबदा टोरी से, यहाँ से मुक्फशलों, मतलब मुक्फशलों मतलब मुक्फशलें गेहूं, अलसी, अमशूर ये जो गेहूं, अलसी, अमशूर के जो हैं, साच्छ प्राप्त हुए हैं तो कहां से हुए है नबदा टोली शी हुए यह तू जानगे तथा यहां के निवाशी जो है आयताकार और वर्गाकार जोपडी में रहते थे अब आप से ये भी पूछेगा कि आप बताईए कि नबदा टोली का जो लोग थे वो कैसे रहते थे किस तरह के घर में रहते थे तो आयताकार घर में रहते थे या बर्गाकार जोपडी बना के रहते थे तो आयताकार जोपडी रहते थे या बर्गाकार ये दोनों में रहते थे तो आप याद रखेगा कि आयताकार बोल दे या बरगाकार बोल दे तो ये नबदा टोने के लोग दहने वाले थे वहाँ का जो मुख फशल जो साच मिला था फशल का गयो मिला था ऐसी और मशूल मिला था क्लियर आठमे प्रश्ण के और चले चलते हैं आठवा प्रशन आप देखे, आठवा प्रशन क्या बोलता है कि तामर पाशानकाल में महराष्ट के लोग मृतकों को घर में फर्स के नीचे रख कर किस प्रकार दफनाते थे, सोचिए तामर पाशानकाल के समय की बात हो रही है, उससे मैं पता है तामर पाशानकाल में महराष जो अभी देख रहे हैं, महाराष्ट के लोग मृतकों को घर में फर्स के नीचे रख कर किस प्रकार दफनाते थी, तो बताईए आठमा प्रस्ट का जवाब दे शकते हैं, हाँ दे शकते हैं, क्यों नहीं, क्योंकि आप्शन बरे उत्तर से दच्छिन के और दफनाते थी, और महाराष्ट के लोग मृतकों को मृतकों मतब जो मर जाते थी, घरों के फर्स के नीचे उत्तर दच्छिन दिशा में करके इन्हें दफना देते थी, लेकिन दफना तो देते थी, और तामर पशान काल क्यों कहा गया है, ये भी तो ज़रूरी है, दफनाना तो ऐसा तामर में, तो इनके कबरों में, मतब इनकी कबर पे, जो मत्र जहां पर गाड़ा जाता था रों में, नीचे कबर खन के, तो कबरों में मिट्टी की मट्के, मिट्टी की मट्के मतब हांडी कही है, मट्के कही हांडी कही है, हांडी कही जो को सकते हैं, और ताम्बे की कुछ बस्त तो रख दिया जाता था चीक है तो कुछ रख दिया जाता थे यह तो किलियर होगे महाराष्ट का लेकिन और भी जगह पे यह साच मिला है तो कैसे मिला है चलिए जनकाली लेते तो जैसे अहमद नकर के जौरवे एवं डैमावाद तो जौरवे डैमावाद पूने जिले में कौन-कौन जगह पे सोनगाउं इनामगाउं और चंदोली आदी से भी इसके साच प्राप्त हुए हैं समझ गया मतलब आहमन नकर के जौरवे एवं डैमावाद आपको यहां जौरवे और डैमावाद ज सोनगाउं इनामगाउं और चंदोली यह जो तीन जगह हैं पूने के जिले जो तीन जिला है उस जिले में भी इसके साच मिले हैं और यह जो आप पूरा देख रहे हैं इस सबी छेत्र को जौरवे शंसकिती के नाम से भी जाना जाता है यह जरुर मृत यां रखेगा अब जौर्वे संस्किती की बात किये हैं, तो जौर्वे संस्किती का काल तो बताईए, तो इस काल, जो है काल माना गया है, 1400 से 700 इसा पुरुव माना गया है, कितना माना गया है, 1400 से 700 इसा पुरुव माना गया है, जौर्वे संस्किती, और इसके अंतरगत ही आते हैं, बस इतना जालकना है, समझ में आ गया है, चलिए, आगी चले, चलते हैं, नौ में प्रश्न की बात करते हैं, किसे, या देखिया किसे, चलको लिथिक, अब सोचिए, इतना पढ़ दिये लिथिक, अब चलको लिथिक भी है, चलिए पढ़ते हैं, तो चलको लिथिक यूग भी कहा जाता तो चालको लितिक जो है किसे कहा जाता है बता सकते हैं तो हाँ कहेंगे क्यों नहीं कहेंगे आप्शन नमर सी तामर पशान काल को कहेंगे तामर पशान यूग या तामबा यूग अब सोचिए तामर पशान को ही तो तामबा यूग कहते हैं अब देखें तामर पशान यूग ताम्वायूग जो है नपशान यूग के बाधपररंब होता है, मतलब नपशान यूग के बाधपररंब होगा कौन ताम्रपशान यूग या ताम्वायूग जो करते हैं, यह हम जाने गए कि हां भाई नपशान यूग के बाधपररंब होता है, ताम्रपशान यूग के अधिकांस तो पत्थर और ताम्डे के उपकरन का प्रयों करते हैं, अब लीजे, पत्थर और ताम्डे का उपकरन तो करते ही थे, तभी तो ताम्डपशान युग कहलाया, पत्थर तो होता है, पत्थर तो पत्थर तो पशान काल सही चलते आ रहा है, तो वो थोड़ी हड़ वो भी रहेगा लेकिन कम्रपशान भी रहेगा, जैसे अभी सोचिये नहीं, अभी भी सोचिये कि आदिवाशी लोग हैं, ते रधन इसका का इस्त 화une करते हैं, अभी भी गोली बंदुक नहीं चल रहा है, गोली बंदुक में चल रहा है, लडाय धुद्धवार तलवार की उपकरन बरने लगा चलिए इसे चालको लिथिक यूग एज भी कहा जाता है तो तामर पशान काल को किस नाम से जाना जाता है एक और नाम क्या है तो बताएगा चालको लिथिक यूग बताएंगे क्या बताएंगे चालकोलिथिक एज बता देंगे किसे बोला जाता है तामरपशान यूग को और किसे तामवायूग को भी बोला जाता है तामरपशान तामवायूग एक ही है जिसे चालकोलिथिक बोलते हैं जैसे कि माइक्रोलिथिक को जो है माइक्रोलिथिक को लगुपशा जो थी वो मालवाश शंस्कृतिती जो कि हम आठ्वे क्वेशन में पढ़ चुके थे मालवाश शंसक्रिती तो होगा है नुद कि यह दोनों से समंदी था आपका तांb Ginny तो आपको यह जो गौरिक जो देख रहे हैं मिर्तभांट देख रहे हैं उसका सौट फॉर्म में अगर देखा जाए ब्रैकेट में लिखावा सी पी ओ ठीक है आगे इस पे डिटेल हम बात करेंगे बाद में तो इसका नाम करन हुआ था तो आप्शन नमरे हस्थीना पूर मे हुआ था ठीक है गौरिक मिर्तभांट पात्र जो है उसका नाम करन हस्थीना पूर में हो था एक जगा और हुआ था जो कि हम इस पे चलेए डिटेल में बात कर लेते हैं सवाल कैसे बनेंगे आगे क्लियर करते हैं फन के साथ थोड़ा गौरिक मिर्तभांट संस्किती का यर जो मिर्तभांट है उसका नाम करन हुआ था चीक है क्लियर अब ये जो आप हस्थीना पूरा वंतर जी खेड़ा में जो नाम करन हुआ ये बरतमान में हैगा तो यार्द कियेगा हर्याना और रास्थान हर्याना और रास्थान की सीमा प्रइस्थित है यह भी सवाल आता है अब आपसे यह भी पूछ सकता है कि जो हर्याना और रास्थान की सीमा प्रइस्थित है तो जोधपूर में है जोधपूर में जोधपूर में गौरिक मृतभांड का सबसे मोटा जमा देखने को मिला है देखा गया है जोधपूर में गौरिक मृतभांड का सबसे मोटा जम मिला है यहां से यहां से मतलब कहां से गौरिक मिर्तभांड से ठीक है काले वा लाल मिर्तभांड का प्रेयोग करने वाले लोगों की बस्तियों के अस्टित्व का पता चलता है मतलब हर्याना और रास्थान के सीमा पर जो मिर्तभांड मिले हैं, गौरिक मिर्तभांड मिले हैं, जो कि सबसे मोटा जवाँ मिला है, वहाँ पर क्या हुआ है कि काले और लाल मिर्तभांड का प्रयूग किया गया है, काले और लाल मिर्तभांड का प्रयूग किया गया है, उससे ये पता चलता है वस्तियों के लोग का पता चलता है कि यहाँ पर बस्ती बसा हुआ था उसका पता चलता है यह emission अब चलिए और प्रशन के बात करते ईका लाज़ाई एक आर्मा प्रशन है कि उस नाम बताएं जो बड़तमान में बलूस्थैन में इस्तृत है अब दिखिए उस अस्तल का नामत है जो बलुचिस्तान चला गया है तो वो है option number C मेहरगड और भी भी आई प्रश्ण है seated वाले भी अगर देना चाहते तो देशकते हैं क्योंकि कोश्चन इसी से बनता है तो मेहरगड तो बलुचिस्तान में चला गया है कौन पाकिस्तान में बेलन नदी के किनारे इस्तित है कि मेहरगड जो आप पढ़े कि बलुचिस्तान में कहा है पाकिस्तान में याद खेगा और कौन सी नदी पर है तो बेलन नदी के किनारे है इस्थित है तो मेहरगड तो आप जानगे जो कि आपको बलुचिस्तान चला गया है बलुचिस्तान बोलते हैं बलुचिस्तान बोले जाता है अपकिस्तान में है और यह मेहरगड की अगर बात किया रहे हैं तो नपशान काल से ले कर पता है हड़पा काल तक की संस्कीति एतिहास का अफशेस मिलता है मेहरगड से ही समझ गया हड़पा काल का भी अफशेस मिलेगा आपको ना पशान तो अलग बात है हड़पा काल का भी मिलेगा मेहरगड से क्या हुआ है मेहरगड से क्रिशी कार्ज के साथ-साथ तांबे ग लाने का जो है साच का मिला है तो मेहरगर से है लीजिए तो यह होगे पशान काल खतम अस्टोनीज खतम होगे नेक्स्ट टॉपिक आएगा आपका बैदिक्षपता जिसमें वह भी 21 कॉस्चन नमबर है तो चलिए आज के लिए तना रखते हैं जैहिंद जैवारत अच्छा ल नेगे